नमस्कार दोस्तों मैं हूँ श्योंबर मैं आप सबका स्वकत करता हूँ आपके अजू केशना चला में दोस्तों वेल्कम बाइटी चलो पड़ाई करते ही रिड़ोप चला तो आज की इस वीडियो में हम लोग फिर से आच चुके हैं टॉप 25 मोस्ट इंपोर्टनेंट जी के कोशन्स जी हां दोस्तों जैसा कि आपने सुना हम लोग आज फिर से जी की कोशन्स करने वाले हैं हम लोग 26 वे प्रश्ण के आगे से पढ़ेंगे चले बिना तरी करें आज की सेड़े को शुरू करते हैं 26 वे जलिया वाला बाग हत्या कांड कहां और कब हुआ था इसका उ जारत पाकिस्तान के बीच की सीमा रेखा कौन सी है वो है रेड क्लिफ रेखा मचलिया अपना सास किसकी साहिता से लेती है गलफडो की साहिता से दोस्तों मचलिया अपना अपनी सास किसकी अपनी सास गलफडो की साहिता से लेती है भारत की प्रतम महिला राज्यपाल कौन राजाराम मोहन राए हमें से कोई पूछे ब्रह्मा समाज के संस्तापक कौन थे तो वो थे राजाराम मोहन राए भारतिय अंतरिक्ष कारेकरम के जनक कौन है वो है डॉक्टर विकरम सारा भाई भारतिय अंतरिक्ष कारेकरम के जनक है तो मुझे खून दो मैं तुम्हें आज यह नारा सुभाज चंद्र बोस ने दिया था तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आ जादी दूँगा बक्सर का युद कब हुआ था बक्सर का युद सेवेंटि सिक्स्टी फोर में हुआ था माउंट एवरेस्ट पर दो बार चड़ने वाली प्रतम महिला कौन थी वह संतो सिक्सटापक कौन माने जाते हैं घुरु नानक के सिस्ट्द रेंक क 40 मुनाणक के संतापकई है बारत का सुजलेंट किस राज्य को कहा जाता है कश्मीर बारत का सुजलेंट कश्मीर राज्य को कहा जाता है स्वन्न मंदर कहां स्थित है वो है अमरत सर में अमरत सर में स्वन्न मंदर स्थित है वासको डिगामा कहा का रहने वाला था वो है पुर्तगाल का पुर्तगाल में वासको डिगामा रहता था लोह पुरुष किस महापुरुष को कहा जाता है वो है सरदार बललब भाई पटेल को लोह पुरुष किस महापुरुष को का जाता है सरदार बल्लब भाई पटेल एक महापुरुष है जिनको लोह पुरुष कहा जाता है सरवादिक सीमाओ वाला देश चीन है चाइना सरवादिक सीमाओ वाला देश है महाबारत के रचियाता कौन है वो है महर्शी वेद व्यास हम जो आज महा भारत देख रहे हैं वो रची गई है महर्शी वेद व्यास के महर्शी वेद व्यास जी ने महा भारत को रचा है शेत्रफल की दृष्टी से भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है दोस्तो शेत्रफल की दृष्टी से भारत का सबसे बड़ा राज्य है हमारा राज्यस्तान है शेत्रफल की दृष्टी से देखा जाए तो हमारा राज्य सबसे बड़ा राज्य है भारत में भारत में सेनिकों को दिया जाने वाला सबसे बड़ा सेनिक सम्मान कौन सा है दोस्तो बारत में सेनिकों को दिया जाने वाला सबसे बड़ा सेनिक सम्मान है परमवीर चक्र परमवीर चक्र सेनिकों को दिया जाने वाला सबसे बड़ा सेनिक सम्मान है ओनम भारत के किस राज्य का प्रसिद तयार है वो है केरल का केरल राज्य में ओनम बहुती प्रसिद त्योहार है जन संक्या एव शेत्र फल की द्रस्ती से विश्व का सबसे छोटा देश कौन सा है वो है वेटिकन सिटी दोस्तो वेटिकन सिटी जन संकिया शेतर फल की दृस्टी से विश्व का सबसे छोटा देश माना गया है पंजाबी बाशा किस लीपी में लिखी जाती है गुरु मुखी लीपी में अगर हम पंजाबी बास्षा की लीपी जानना चाता है तो हमें यही जानना है बस गुरुमों की लीपी में पंजाबी बास्षा लिखी जाती है कलाम का सिपाही किसे कहा जाता है मुन्ची प्रेम चंद्र को कलाम का सिपाही कहा जाता है बारत का सबसे प्रतम विश्व विद्याले कौन सा है और उसकी सापना कब हुई बारत का सबसे प्रतम विश्व विद्याले है नालंदा विश्व विद्याले 450 में उसकी सापना हुई थी तो चलिए दोस्तो जिसी के साथ सा तब हमर इस VY でो 2 का करने जा रही हैं अगर आपको वीड्स पर जा आती है तो लाइक करें शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों यह हमारी दूसरी वीडियो होने वाली है पहली हो चुकी है आपको पहली दूसरी तीसरी और जो चोती वीडियो आईगी उन चारों में कमेंट करना और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना है तभी आप बना हमारी वीडियो के विनर बन सकते हो एक बाद मैं आपको डीटेल में बना दू अगर आपको हमारी वीडियो का विनर बनना तो सिंपल सी बात है आपको हमारी चार वीडियो का चार वीडियो में कमेंट करना यह दूसरी वीडियो है इसके पहले जो वीडियो आई थी उसको मानके उसको गिनेंगे तो चोटल चार यह दूसरी है फिर बाद में दो और आईगी उसमें आपको कमेंट करना है सारी वीडियो में कमेंट करना और सब्सक्राइब करना है तो आप मैं फिर ना आप में से आप ही में सही किसी एक जने को रेंडम पिकर से लूँगा तो कमेंट करोगे तो सही रहेगा आपको पिक किया जाएगा तो फिर